आज की कहानी है Rain rain. और ये बंदूक उसके पापा ने लाकर उसे दी थी। इसके बाद मार्क ने गहरी सांस ली और सारा साहस बटोर कर भड़ाक से खिड़की खोल दी। अब वो भयानक आकृति उसके ठीक सामने थी और वो एक पल भी गंवाना नहीं चाहता था। उसने तत्काल उस आकृति पर निशाना साधा और अपनी बंदूक चला दी। मार्क का निशाना ठीक जगह पर लगा और दर्द के कारण उस आकृति के चिल्लाने की उसे आवाज़ सुनाई दी। उसकी गुर्राहट अब दर्द भरी चीखों में बदल गई थी। तभी मार्क उसकी आवाज़ को सहन नहीं कर सका और उसके कान फटने लगे। उसने अपने कान ढके और अपनी मम्मी पापा के पलंग के नीचे जाकर छिप गया और उसने अपने बंदूक अपने सीने के पास लगा रखी थी। वो अब भी हाँप रहा था। थोड़ी देर बाद उसे नींद आ गई और वो पलंग के नीचे वैसा ही सो गया। मार्क कितनी देर तक सोता रहा उसे कुछ पता ही नहीं चला। फिर जब उसकी आँख खुली तो उसके मम्मी पापा उसके सामने खड़े थे और सुबह भी हो गई थी। मम्मी पापा को देखते ही मार्क ने अपने आँसू पोछे और उन्हें गले लगा लिया। जब मार्क के मम्मी पापा ने उससे रोने का कारण पूछा तो उसने कोई जवाब नहीं दिया। वो उन्हें ये नहीं बता सका कि उसके हाथों में बंदूक क्यों थी। शायद वे लोग उसके बात का भरोसा ही ना करते। ये सोचकर मन ही मन अपनी बातों को दबा दिया और तब से मार्क बहादुर हो गया। अब उसे ना तो अंधेरे से डर लगता है और ना ही वो अकेले रहने से घबराता है। रात को जब मार्क सोने लगता है तो अपनी बंदूक हमेशा अपने साथ रखता है। क्या पता अंधेरे में कौन सा भयानक जीव उसका इंतज़ार कर रहा हो। और इस तरह हमारी कहानी खत्म हुई।